हे सेल्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब काफ़ी अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई भी I hope so mid terms के लिए काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज इस एक पर्टिकुलर सेशन में आपको मैं वो स्केरी साइड बताती हूँ क्लास टेंथ का जो मैंने फेस किया था। मतलब बहुत ही छोटी छोटी सी चीज़ है, यूजुअली लोग इसके ऊपर बात नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं बीइंग अ टीचर जो एक स्टूडेंट थी पहले ऑब्वियसली, और आप एक स्टूडेंट होकर के जेन्युइनली इन सारे पॉइंट्स के साथ जो आज आपसे मैं डिस्कस करूंगी ज़रूर कॉरिलेट कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि हाँ, मैं मानती हूँ कि ये उस टाइम पे मैंने फेस किए थे, आज भी वो बच्चे वही सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं जो कहीं ना कहीं एक टाइम पे आकर के मैंने फेस किए थे। तो आज इस एक छोटे से सेशन में आप शायद इतना इंटरेस्टेड नहीं होंगे, लेकिन देख करके आपको फील ज़रूर होगा कि हाँ मैम बिल्कुल करेक्ट बोल रही हैं। कहीं ना कहीं कभी ना कभी हम ये प्रॉब्लम अपने एंटायर क्लास टेंथ की जर्नी में फेस करते हैं और इवन अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स कर भी रहे होंगे। ठीक है, तो चलो आज शुरू करते हैं इसी एक पर्टिकुलर सेशन से जो हमारे थोड़े से दिल की बातों के ऊपर होने वाला है, हमारी वो प्रॉब्लम्स के ऊपर होने वाला है जो हम अपनी क्लास टेंथ में फेस करते हैं। और उसका सबसे बड़ा और सबसे पहला पॉइंट रहता है टाइम मैनेजमेंट का। हाँ, I know कि बच्चे इस चीज़ के ऊपर फोकस नहीं करते हैं, लेकिन जब हम क्लास टेंथ में होते हैं हमारे पास एसएसटी का इतना सिलेबस होता है, इंग्लिश का इतना सिलेबस होता है, साइंस का इतना सिलेबस होता है, मैथ्स का इतना सिलेबस होता है, सब कुछ होता है। उसके साथ साथ हम इतने स्ट्रेस में रहते हैं कि आफ्टर टेंथ boards की हमें क्या क्लास इलेवेंथ में लेना है, क्या हमें आगे फ्यूचर में जा कर के करना है, हमारे पेरेंट्स इस बारे में हमसे बात करने लगते हैं। और ऊपर से भाई क्लास टेंथ का बोर्ड्स बोर्ड्स एक ऐसी चीज़ हो जाती है ना जिसमें हर एक बच्चा अपना बेस्ट देना चाहता है कि उसके मार्क्स 90% से अबव आने चाहिए, जिसके लिए उसे हर एक मेहनत करनी पड़ती है। इतना ज़्यादा पेरेंट्स से प्रेशराइजेशन आता है कि बस मुझे ये करना है, मुझे वो करना है। आपको ना एक सिंपल सी uh, कहानी बताती हूँ, स्टोरी बताती हूँ, मेरी ही लाइफ की है, मैं थोड़े से नाम चेंज कर दूंगी, ठीक है। तो एक हमारी प्यारी सी छोटी सी बच्ची खुशबू मैम थी, है ना, अपना ही चलो अपना नाम ऐड कर देती हूँ। और खुशबू मैम की जो उनकी बेस्ट फ्रेंड थी, तो खुशबू मैम क्या है, बहुत हार्ड वर्कर थी। खुशबू जो थी वो काफ़ी हार्ड वर्कर थी, मतलब दिन में कम से कम वो सेल्फ स्टडी के लिए दो से तीन घंटा निकालती ही निकालती थी। और खुशबू मैम की जो फ्रेंड थी, खुशबू की जो फ्रेंड थी वो मस्त हर एक एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करती थी, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट कर रही है, आपके पढ़ाई पढ़ाई सिर्फ वो एक घंटा करती थी, लेकिन जितनी उसने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ उससे हो सकती थी उसने वो सब कुछ करी। वो चाहे उसका डांस कंपटीशन क्यों ना हो, पेंटिंग कंपटीशन क्यों ना हो, हर हर एक तरीके से करिकुलर एक्टिविटी में उसने पार्टिसिपेट किया। और पढ़ती वो कितना थी, बस जो कोचिंग में पढ़ करके आती थी और जो एक घंटा पढ़ती थी उनकी बेस्ट फ्रेंड। लेकिन स्टिल जब एग्जाम आए उसके बावजूद, इतना कम पढ़ने के बावजूद, बस वो मात्र एक घंटा पढ़ने के बावजूद भी उसके मार्क्स इतने अच्छे आ रहे हैं जो मेरे से ज़्यादा अच्छे थे। जबकि खुशबू तो हर एक दिन टाइम निकाल करके सेल्फ स्टडी करती थी, किसी भी करिकुलर एक्टिविटी में पार्ट नहीं लेती थी, फिर भी उसके मार्क्स इतने अच्छे नहीं आ रहे हैं उस उसकी बेस्ट फ्रेंड के कंपैरिजन में। तो कहीं ना कहीं उस टाइम पे खुशबू को मतलब काफ़ी लगा, नो डाउट खराब लगेगा भाई, वो इतना मेहनत कर रही है, उसके मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो खराब लगता है कि मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ, इतना हार्ड वर्क कर रही हूँ, स्टिल मेरे मार्क्स इतने अच्छे नहीं आ रहे और वो बस सिर्फ एक घंटा पढ़ करके इतने अच्छे मार्क्स लेकर के आ रही है। क्यों? क्या आप समझ सकते हो क्या रीज़न हो सकता है? तो ये रीज़न इसका ये रहता है कि सबसे पहली चीज़, हम अपनी गलतियों को नहीं देखते हैं। क्या नहीं देखते हैं? हम अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज नहीं करते हैं। क्या नहीं करते? मिस्टेक्स को एनालाइज नहीं करते। आप लोगों ने अभी पीरियोडिक टेस्ट दिए हैं, उसमें जो भी आपकी मिस्टेक्स हुई जिसकी वजह से आपके मार्क्स कट हुए, क्या आपने उनको एनालाइज किया? नहीं किया। खुशबू ने भी उन मिस्टेक्स को एनालाइज नहीं किया था। वो भले दो तीन घंटा सेल्फ स्टडी करती थी लेकिन उसका मन नहीं लगता था। वो सेल्फ स्टडी ऐसे करती थी कि बस रट लेती थी चीज़ों को और हो जाता था। उसको लगता था बहुत हार्ड वर्क कर रही है, दो तीन घंटा पढ़ रही है। और वहीं पे उसकी जो फ्रेंड थी वो एक घंटा पढ़ती थी, लेकिन वो एक घंटा भी उसका सॉलिड एक घंटा होता था। उस एक घंटे में भी वो जो पढ़ती थी उसको सब कुछ आता था, है ना। तो ये डिफरेंस रहता है। आप लोग यहीं पे ही ये गलतियां करते हो और ये गलतियां हम रियलाइज नहीं कर पाते हैं। हम मैम ने आपको सबसे पहली चीज़ बताई टाइम मैनेजमेंट की। तो टाइम मैनेजमेंट भले हमारे अभी हमारे पास इतना काम नहीं होता है, हमें इतनी चीज़ें नहीं करनी होती हैं, लेकिन फिर भी ये टाइम मैनेजमेंट आपको यहीं से सिखाता है। इसी क्लास टेंथ से आप जब टाइम मैनेज करना स्टार्ट करते हो ना, आपको आगे चल के यही क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ में मदद करता है, जो बच्चे क्लास टेंथ में नहीं करते हैं। और यही सबसे बड़ा उनका ड्रॉबैक रहता है, जो आगे चल के उन्हें भले क्लास टेंथ में ना फेस करना पड़े, भले उनको ये चीज़ें ना फेस करनी पड़ेगी, लेकिन आगे चल के ये ड्रॉबैक उन्हें ज़रूर फेस करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि भाई इतना सिलेबस था होता है हमारे पास, हम इंग्लिश और एसएसटी को नेग्लेक्ट कर देते हैं, है ना। उसके साथ साथ हमारे पास इतना कॉम्पिटेटिव इन्वायरमेंट होता है, क्योंकि हर बच्चे को भैया अच्छे मार्क्स चाहिए, चाहिए कि नहीं चाहिए? मैं हूँ, मेरी बेस्ट फ्रेंड हो, आप हो, कौन कौन ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसको अच्छे खासे मार्क्स नहीं चाहिए अपने बोर्ड्स के एग्जाम में। सबको चाहिए भाई, हम कम्पीट ही इसलिए कर रहे हैं।
हम कम्पीट ही इसलिए कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं? हम क्यों इतनी मेहनत कर रहे हैं, क्यों इतना हार्ड वर्क कर रहे हैं, क्यों इतना स्मार्ट वर्क कर रहे हैं, इसीलिए ना। और यही कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट आपका कहीं ना कहीं बहुत सारे स्टूडेंट्स को मतलब ये सोचने पे मजबूर कर देता है जब उनके मार्क्स नहीं आते कि क्या मैं सच में अच्छा हूँ, क्या मैं सच में अच्छी पढ़ाई कर रहा हूँ, और वहीं से क्या उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। कोई इस बारे में बात नहीं करता है, आप अपने आप से ये चीज़ें शेयर भी नहीं कर पाते हो, किसी को शेयर नहीं करते हो। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि अगर आप ये चीज़ शेयर करोगे तो सामने वाला इस फीलिंग को नेग्लेक्ट कर देगा कि क्या खाम खा इतना स्ट्रेस ले रहे हो, कुछ नहीं होता है, सब बढ़िया है, सब चंगा है, कर लेना आराम से, सब कर लोगे, सब कर लो। बस बच्चे यही बोलते हैं, सब लोग यही बोलते हैं, इवन किसी बड़े के पास आप जाओगे यही बोला जाएगा। तो ये मैं आपको फील कर सकती हूँ क्योंकि देखो भाई कॉम्पिटेटिव एनवायरनमेंट है, है ना, सब बच्चे चाहते हैं उनके मार्क्स बहुत अच्छे आए, है ना, नो डाउट। तो यहाँ पे जब भी आपको ऐसी फीलिंग आती है ना, पर्सनली मुझे भी फीलिंग आई जो मैंने आपको अभी बताई, तो उस केस में सबसे अच्छा बेस्ट तरीका होता है अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज करने का। मुझसे आज भी अगर कोई गलती होती है या मेरी परफॉर्मेंस डाउन होती है तो मैं देखती हूँ कि मैंने क्या गलतियाँ करी हैं, वो गलतियाँ रियलाइज़ करके एनालाइज करके खुद को सुधारती हूँ। दूसरों से कंपटीशन करना इज़ वेरी गुड, अच्छी बात है आप कॉम्पिटेटिव हो, मैम भी बहुत कॉम्पिटेटिव है, बहुत कॉम्पिटेटिव हूँ मैं भी, मेरे को लगता है, लेकिन मैं जेलस नहीं हूँ, मुझे ख़राब नहीं लगता सामने वाले की अच्छी चीज़ों से कि वो अच्छा मार्क्स लेकर के आ रहा है, बट मैं उससे सीखती हूँ, समझती हूँ कि हाँ वो इतने अच्छे मार्क्स कैसे लेकर के आ रहा है, मैं कैसे नहीं लेकर के आ पा रही हूँ, मेरे अंदर भी तो कोई कमी नहीं है, आपके अंदर कोई कमी है? मुझे तो नहीं लगता मेरे किसी भी बच्चे के अंदर कोई भी ऐसी कमी होगी कि वो इतने अच्छे मार्क्स नहीं लेकर के आ पा रहा है। तो बस यहीं पे आपको अपनी सबसे बड़ी गलती एनालाइज करनी है कि क्या ऐसा है जो आप इतना हार्ड वर्क कर रहे हो फिर भी आपके मार्क्स नहीं आ रहे। और जब आप एक चीज़ ये रियलाइज कर लोगे ना, ये कॉम्पिटेटिव एनवायरनमेंट में आप कभी पीछे नहीं रहोगे, लिटरली नहीं पीछे रहोगे। और मैं भी आज तक पीछे नहीं हूँ इस चीज़ में। उसके बाद parental expectations, I know it hurts a lot, मतलब अब ऑब्वियस ही बात है हमारे पेरेंट्स हमारे पर खर्चा करते हैं तो वो चाहते हैं कि हमारे मार्क्स अच्छे आए, I know, but ये चीज़ रिक्वेस्ट मेरी सारे उन पेरेंट्स से रहेगी कि बच्चों को इतना प्रेशराइज नहीं करना चाहिए। सारे बच्चे अपने में बहुत अच्छे हैं, किसी के 75 आ रहे हैं, किसी के 85 आ रहे हैं, 65 आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस प्रेशराइज नहीं करना है, खुद को भी अपने आप को प्रेशराइज नहीं करना है। सोचो समझो कि क्यों इतने मार्क्स खराब आ रहे हैं, क्या इसमें मेरी ही गलती है या फिर कुछ और प्रॉब्लम है। उस गलती को एनालाइज करके आप ये पेरेंटल एक्सपेक्टेशन को ज़रूर मैच कर पाओगे। और हाँ, कहीं ना कहीं ये पेरेंटल एक्सपेक्टेशन बहुत सारे बच्चों का सपना भी तोड़ देती हैं और बहुत सारे बच्चों को प्रेशराइज भी करती हैं। तो बच्चों मेरे प्यारे, कोई भी प्रेशराइज होने की ज़रूरत नहीं है। बायो के लिए मैं हमेशा आपके साथ हूँ, आपके इसी बोर्ड्स के एग्जाम में आपको 95 प्लस दिलाने की गारंटी मेरी रहेगी। बस परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, डिप्रेस्ड होकर के काम अच्छे नहीं होंगे। डिप्रेस्ड होने से बेटर है सोचो समझो ऐसा क्या कर सकते हो कि आपकी मिस्टेक्स कम हो और आपके मार्क्स अच्छे आने लगे। And last but not the least, board exams, इतने board exams, board exams, board exams, tenth में आए हो बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हो, टेंथ में आए हो तुमने बोर्ड एग्जाम्स देने, पढ़ो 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 पढ़ो। हम बस यही सुनते रहते हैं हर समय कि बेटा तुम पढ़ क्यों नहीं रहे हो, इन सब एक्टिविटीज़ में मत पार्टिसिपेट करो, बोर्ड्स के मार्क्स खराब हो जाएंगे, बोर्ड्स ऐसा, बोर्ड वैसा, बोर्ड ऐसा, बोर्ड वैसा, बस यही सुनते रहते हैं। तो बच्चों आपके लिए मेरा एक छोटा सा मैसेज रहेगा, छोटा सा, बस बहुत छोटा सा। देखो बच्चों, एक single sheet of paper definitely decide our future, हमारा फ्यूचर डिसाइड करता है, लेकिन ये हमारा ऐसा फ्यूचर नहीं डिसाइड करता कि हम दुख होकर, दुखी होकर के, एकदम डिप्रेस होकर के चीज़ें करें। करो, खूब मेहनत करो, नो इश्यूज, मेहनत करो, स्मार्ट वर्क करो, जहां गलतियां हो रही हैं उन गलतियों को सुधारो, मेहनत करो, बस, और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सैड होने की ज़रूरत नहीं है। रियलिटी चेक लो कि ऐसी क्या गलती हो रही है तुमसे, गलती समझोगे अपने आप ही धीरे धीरे करके काम डाउन होकर के पढ़ना शुरू कर सकते हो। हेल्प की रिक्वायरमेंट है तो टीचर्स हमेशा आपके साथ रहेंगी, पेरेंट्स हमेशा आपके साथ रहेंगे। पेरेंट्स से शेयर नहीं कर सकते, अपने बड़े भाई और बहनों से शेयर करो, वो तो इस फेज से निकल चुके हैं तो वो आपको बेस्ट एडवाइस ही देंगे, लिटरली देंगे। तो ये जो स्केरी थिंग्स है ना क्लास टेंथ boards की, जो हम लोग क्लास टेंथ में आते ही आते शुरू से शुरू सुनना शुरू कर देते हैं कि पढ़ो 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 पढ़ो, अरे आराम से पढ़ो, सब हो जाएगा, मैम है ना। तो बस मेरे प्यारे सारे से बच्चों, टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जितने भी सेशंस इसी चैनल पे होते रहते हैं बस उनको टाइमली चेकआउट करते रहिएगा, इससे आपकी प्रिपरेशन अपने आप ही अच्छी हो जाएगी। और बस जाते जाते टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको कोई भी सेशन का अपडेट टेलीग्राम से मिल जाए और आपसे वो सेशन मिस आउट ना हो। और इन केस अगर आपको मुझे पर्सनली रीच आउट करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे रीच आउट कर सकते हैं, खुशबू अंडरस्कोर भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है। और अब बस मेरे प्यारे सारे से बच्चे, मैम के सेशन को एक थम्स अप दे दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो bye guys and take care.